नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे और आपने अपनी पढ़ाई चालू कर ली होगी। बच्चों, Class 11th Chemistry में चैप्टर फर्स्ट चल रहा है और चैप्टर फर्स्ट के हमने अभी तक नौ Lecture पढ़ लिए हैं। आज ये दसवां Lecture है और इसमें हम जानकारी लेंगे रासायनिक समीकरण को बैलेंस करना, क्यों बैलेंस करते हैं, क्यों ज़रूरत है रासायनिक समीकरण को बैलेंस करने की, मतलब संतुलित करने की। मतलब कुल मिला के Chemistry में जो यूज़ होता है रासायनिक समीकरण का, हर जगह यूज़ होता है। Chemistry बेस्ड है केमिकल इक्वेशन के ऊपर, रासायनिक समीकरणों के ऊपर। रासायनिक समीकरण में हम एक तरफ अभिकारक लिखते हैं, एक तरफ उत्पाद लिखते हैं, इनके बीच में अभिकारक और उत्पाद के बीच में एरो का चिन्ह या फिर बराबर का चिन्ह लगा देते हैं। दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या बराबर होनी चाहिए। दोनों तरफ जो परमाणु जो भाग लेते हैं रिएक्टेंट प्रोडक्ट के, उनको बराबर की संख्या में होना चाहिए। तो ये चीज़ होती है, क्योंकि कोई भी केमिकल रिएक्शन होती है उसमें परमाणु खत्म तो नहीं हो रहा ना, इसलिए क्या देखा जाता है, रिएक्शन बैलेंसिंग देखा जाता है, समीकरण को संतुलित करना देखा जाता है। चलिए, तो आज के इस Lecture में Dhangar Chemistry Lectures में आपका स्वागत है। बात करते हैं रासायनिक समीकरण के बारे में, केमिकल इक्वेशन के बारे में। ध्यान से आपको लिखते भी जाना है, समझते भी जाना है और नोट्स भी आप इसके आधार पर स्क्रीनशॉट लेके बना सकते हो, मतलब आपके सारे काम कंप्लीट हो रहे हैं। चलिए, तो हम बात करें बेटा रासायनिक समीकरण, केमिकल इक्वेशन क्या होता है। जैसे ये लिख रखा केमिकल इक्वेशन, कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर, कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर आपको क्या मिल रहा है बेटा, सी ए सी ओ थ्री को, C A C O three calcium carbonate को, ये चिन्ह जो लगा रहा हूँ ये गर्म करने के लिए, तो ये डिवाइड हो जाता है सी ए ओ, एक तो बन जाता है सी ए ओ प्लस क्या बन रहा है सी ओ टू। तो ये लिख, ये यहाँ लिख रहा हूँ जी, जी का मतलब है गैस और सी ए ओ मतलब ये सॉलिड, ठीक है, सी ए ओ सॉलिड और सी ए ओ टू गैस, ये भी सॉलिड है। तो ये जो है सी ए सी ओ थ्री का गर्म करने पर सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड बना प्लस सी ओ टू निकली। सी ए सी ओ थ्री को गर्म करने पर सी ए ओ प्लस सी ओ टू, ये क्या है केमिकल इक्वेशन। इस केमिकल इक्वेशन में आप देखोगे कैल्शियम, इसमें ये एक कैल्शियम दे रखा है बेटा, ये कैल्शियम दे रखा है, तो यहाँ पर कैल्शियम दे रखा है, एक कार्बन दे रखा है, एक कार्बन दे रखा है, ऑक्सीजन कितने तीन, तो एक तो ये ऑक्सीजन हो गया, दो ऑक्सीजन ये हो गए, मतलब दोनों तरफ कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या क्या है, समान है। मेरी बात आप समझे। ऐसे ही ये रिएक्शन दे रखी है Z N plus H two S O four, तो Z N plus H two S O four में, Z N plus H two S O four में ये जेड एन एस ओ फोर, ये Z N S O four, ये H2, ये H2, मतलब दोनों तरफ। अब इसमें कौन कौन से एलिमेंट हैं, जिंक है, Zn मतलब एक एलिमेंट्स, हाइड्रोजन है, सल्फर है और ऑक्सीजन है। जिंक का एक परमाणु दिख रहा है आपको, हाइड्रोजन के दो परमाणु दिख रहे हैं, सल्फर का एक परमाणु, ऑक्सीजन के चार परमाणु। दोनों तरफ परमाणु की संख्या क्या है, बराबर है। चलिए ऐसे ही ये HCl लिखा हुआ है, HCl की NaOH के साथ रिएक्शन हुई तो ये Na और ये Cl, NaCl बन गया, ये H और ये OH, H2O बन गया। तो तत्व या यौगिक किसी अन्य तत्व या यौगिक से क्रिया कर कोई नया पदार्थ बनाता है। तत्व या यौगिक किसी अन्य तत्व या यौगिक से क्रिया करके कोई नया पदार्थ बनाता है, इसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। रिएक्शन याद कर लीजिए, तत्व या यौगिक किसी अन्य तत्व या यौगिक, जैसे तत्व है या ये हो गया यौगिक, तत्व ये तत्व है ये यौगिक, तो तत्व भी हो सकता है यौगिक भी हो। तत्व या यौगिक किसी अन्य तत्व या यौगिक से क्रिया करके नया पदार्थ बनाता है, इसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। रिपीट करिए जल्दी से, तत्व या यौगिक किसी अन्य तत्व या यौगिक से क्रिया करके कोई नया पदार्थ बनाता है तो इसे क्या कहते हैं? रासायनिक समीकरण कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब इनको प्रतीक या सूत्र द्वारा निम्न प्रकार, है ना, निम्न प्रकार इन अभिक्रियाओं को प्रतीक या इन अभिक्रियाओं को प्रतीक व सूत्र द्वारा निम्न प्रकार प्रकट किया जा सकता है। अब क्या होता है बेटा कि जैसे ये रिएक्शन लिख रहा हूं मैं, तो यहां पर मेरे को लिखना पड़ेगा zinc plus H two S O four को क्या लिखूंगा, सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, फिर एरो लगाऊंगा, ठीक है, फिर क्या लिखूंगा, जिंक सल्फेट, जिंक सल्फेट, फिर क्या लिखूंगा, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ऐसे लिखना पड़ेगी। अब इसको ऐसे न लिखते हुए डायरेक्ट संकेत के रूप में कैसे लिख रहे हैं अपन बेटा, Zn के लिए क्या यूज़ किया, जिंक, एच सल्फ्यूरिक अम्ल के लिए क्या यूज़ किया, H two S O four, और जिंक सल्फेट के लिए Z N S O four, और हाइड्रोजन ये एच टू, इस तरीके से अपनों ने यूज़ किया। मतलब इन अभिक्रियाओं को प्रतीक व सूत्र द्वारा निम्न प्रकार लिखा, प्रकट किया जा सकता है, लिखा जा सकता है। बेसिक से बता रहा हूँ, जो कमज़ोर से कमज़ोर बच्चे हैं उनको भी समझ में आ जाए और जो अच्छे बच्चे हैं उनको तो और आसानी से समझ में आएगी। नहीं zinc plus H two S four, Z N S four, H C L plus N O H, N A C L plus H two. किसी पदार्थ को गर्म करने पर उसका अपघटन होना या जल डालने पर जल अपघटन होना भी रासायनिक अभिक्रिया है। जैसे कि ये इसको आ, कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म किया तो क्या बना, सी ए ओ, एक कैल्शियम यहाँ से एक ऑक्सीजन यहाँ से, C A O plus C O two. ऐसे ही ये आपको दे रखा है C H three C double O N A, तो C H three C double O N A में क्या मिला रहा है, इसका जल अपघटन करवा रहे हैं। जल मिलाना मतलब जल अपघटन करवाना। तो C H three C double O H यहाँ से उठाया तो C H three C double O H, ठीक है, मतलब ये एच टू ओ मतलब एच ओ एच है, तो अपने क्या है C H three C double O और एच यहाँ से उठाया C H three C double H हो गया, ये एन ए और ये O H, N A O H लिख दिया। समझ में आया? अब आपको इस साइड वाले जो है ये, ये इस साइड एरो के इस साइड वाले, इनको क्या कहते हैं अभिकारक, और उस साइड वाले को क्या कहते हैं उत्पाद। तो अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को अभिकारक या क्रियाकारक या अंग्रेजी में बोलो तो रिएक्टेंट कहते हैं। अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों को क्रियाकारक, अभिकारक या रिएक्टेंट कहते हैं। ठीक है, और अभिक्रिया के फलस्वरूप बनने वाले पदार्थों को क्या कहते हैं क्रियाफल, उत्पाद या फिर अंग्रेजी में कहो तो प्रोडक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? प्रोडक्ट कहते हैं। तो ये रासायनिक समीकरण की बात समझ में आई। आगे बढ़ते हैं। अब देखो रासायनिक समीकरण है ना, ये रासायनिक समीकरण के बारे में डिस्कस चल रही है, थोड़ा और पढ़ लेते हैं रासायनिक समीकरण कि रासायनिक अभिक्रिया को, रासायनिक अभिक्रिया को प्रतीकों व सूत्रों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, जिसमें क्रियाकारक बाईं ओर तथा उत्पाद दाईं ओर लिखे जाते हैं। इनके मध्य एक तीर का तीर लगाया जाता है। यह तीर क्रियाकारकों से उत्पाद की ओर लगाया जाता है। जो तीर लगाया जाता है वो क्रियाकारकों से उत्पाद की ओर या अभिकारक से उत्पाद की ओर लगाया जाता है। ध्यान रखना, क्रियाकारक कहूँ या अभिकारक कहूँ, क्रियाकारक, अभिकारक या रिएक्टेंट, एक ही बात है, है ना। कई कई जगह बच्चे कंफ्यूज होते हैं, एक एक के दो दो तीन तीन तरह से नाम ले सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना। उत्पाद, प्रोडक्ट या क्रियाफल, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी बोलो। तो क्या लिख रखा है कि क्रियाकारक बाईं ओर, मतलब क्रियाकारक ये बाईं ओर और ये दाईं ओर, ठीक है, आप जो देख रहे हो वहाँ से दाईं ओर लिखे जाते हैं। इनके मध्य एक तीर लगाया जाता है, यह तीर क्रियाकारकों से उत्पादों की ओर लगाया जाता है। इस प्रकार यह समूह रासायनिक समीकरण कहलाता है। अब रासायनिक समीकरण लिखने की विधि, अभिकारकों को दाईं ओर तथा उत्पाद को बाईं ओर लिखकर इनके मध्य तीर का चिन्ह लगाया जाता है। अभिकारकों को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अभिकारकों को बाईं ओर, यहाँ बाईं कर देना, बाईं ओर, तथा उत्पाद को दाईं ओर, है ना, ये दाया है और ये बाया है। तो अभिकारकों को बाईं ओर तथा उत्पाद को दाईं ओर लिखकर इनके मध्य तीर का चिन्ह लगा दिया जाता है। पहला पॉइंट हो गया, ठीक है, मतलब क्रियाकारक या अभिकारक बाईं ओर और उत्पाद को दाईं ओर लिखते हैं। अगला पॉइंट, अभिकारक या उत्पाद एक से अधिक प्रकार के हो तो उनके मध्य में, अब यहाँ पे अभिकारक दो है, उनके मध्य में कौन सा चिन्ह लगा दिया, H C L, A sorry plus H C L और एन ओ एच के मध्य कौन सा चिन्ह लगा दिया, एच सी एल और एन ओ एच के मध्य प्लस का चिन्ह। तो एक से अधिक आपके पास मिल जाए, एक से अधिक क्या मिले आपको, क्रियाकारक मिले या उत्पाद मिले, तो उनके मध्य में धन का चिन्ह लगा दिया जाता है। ठीक है, तो ये रिएक्शन आप देख लिए, H C L plus N O H, H C L plus N A O H क्या बन रहा है बेटा, ये N A C L plus H two O. ठीक है, ये जो है ये एन ए सी एल और ये एच ओ एच। ठीक है, ये N A C L H two O, H O H मतलब एच टू ओ। चलो देखिए अगला पॉइंट देखिए, अपन रासायनिक समीकरण पढ़ रहे हैं, इसमें बहुत मज़ेदार बातें हैं। अभिकारक अथवा उत्पाद के यौगिकों को अणुसूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, अभिकारक अथवा उत्पाद के यौगिकों को किसके द्वारा, अणुसूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। सी यू, ठीक है, सी यू क्या है, ये प्रतीक है कॉपर का, ऑक्सीजन ओ टू का क्या है, ये सूत्र है। ठीक है, एक तरह से ये क्या हो गए, तत्व हो गए। तो ये जो है अब ये अलग अलग हो गए, अलग अलग तत्वों से मिलकर ये कंपाउंड बना, तो इसको क्या कह दिया आपने, यौगिक कह दिया। क्या कह दिया इसको, यौगिक कह दिया। ये सूत्र का ही क्या हो गया, यौगिक का सूत्र हो गया। तो अभिकारक अथवा उत्पाद के यौगिकों को अणुसूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। सी you plus O two क्या बन रहा है, C U O. C U plus O two क्या बन रहा है, सी यू ओ. अब ये जो है समीकरण क्या हो गया बेटा, ढांचा समीकरण। ढांचा समीकरण मतलब क्या हो गया कि इसके दोनों ओर परमाणुओं की संख्या संतुलित नहीं है, बैलेंस नहीं है। बैलेंस का मतलब जैसे इसकी तरफ कॉपर कितना है बेटा, यहाँ कॉपर एक है, चलो इधर भी कॉपर एक है, ठीक है, लेकिन यहाँ ऑक्सीजन कितने हैं आपके पास, दो हैं, और इधर ऑक्सीजन कितना है आपके पास, एक है। तो अणु बैलेंस करनी पड़ेगा, अणु बैलेंस करनी पड़ेगा। मतलब क्या हो गया कि ये जो O2 जो है इसको बैलेंस करने के लिए क्या करें, इधर कुछ नहीं छेड़छाड़ करें, इधर करेंगे, ये मैंने टू लिख दिया, चलो टू लिख दिया, तो यहाँ पर भी टू आ जाएगा। तो अभी कितने, दो कॉपर इधर हो गए, दो ऑक्सीजन है, चलिए दो कॉपर है, इधर भी दो कॉपर है, इधर ऑक्सीजन दो है, इधर भी ऑक्सीजन ऐसे गिनेंगे तो दो है, तो दोनों तरफ ऑक्सीजन की संख्या दो हो गई, कॉपर की संख्या दो हो गई। चलिए छींक आ गई थी। तो ये जो समीकरण थी, पहले जो समीकरण अपन, अपन लिख रहे थे C U plus O two, ये हो रहा था सी यू, ये क्या है, ढांचा समीकरण, ये ढांचा समीकरण। और संतुलित समीकरण क्या हो जाएगी, two C U plus O two, two C U O, ये क्या हो जाएगी, संतुलित समीकरण। तो रासायनिक अभिक्रिया में समीकरण को संतुलित करना भी आवश्यक है। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ परमाणु की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। क्या होती है, दोनों तरफ परमाणु की संख्या बराबर होती है।
मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी यहाँ तक। तो आगे बढ़े। Hydrogen, nitrogen, chlorine, bromine, iodine के अतिरिक्त अन्य तत्वों को परमाणुवीय रूप में, इन तत्वों hydrogen H two, N two, C L two, B R two, I two के अतिरिक्त अन्य तत्वों को किस रूप में लिखते हैं? परमाणुवीय रूप में लिखा जाता है तथा यौगिक को आणविक रूप में लिखा जाता है। ठीक है, यौगिक को आणविक रूप में लिखेंगे। ठीक है, इनके अलावा जो भी तत्व हैं केमिकल इक्वेशन में, ये नियम है, याद रखने की जरूरत है, उनको परमाणुवीय रूप में, जैसे कि एन टू ये आणविक रूप में, ठीक है, एच टू ये आणविक रूप में, इसको समीकरण में ऐसे नहीं लिखा जाएगा। जबकि जैसे सोडियम लिख रहे हैं तो ये ऐसे लिखा जा सकता है, परमाणु रूप में लिखा जा सकता है। कहने का मतलब ये कि समीकरण में सोडियम को परमाणु रूप में लिखा जा सकता है, लेकिन इनको hydrogen, nitrogen, chlorine, bromine, iodine के अतिरिक्त अन्य तत्वों को परमाणु रूप में तथा यौगिक को आणविक रूप में लिखा जाता है। बढ़िया बात है। चूंकि पदार्थ नष्ट नहीं होता है इसलिए तीर के दोनों ओर परमाणुओं की संख्या क्या कर ली जाती है, बराबर कर ली जाती है। क्रिया को समीकरण का संतुलन करना कहते हैं, है ना। पदार्थ नष्ट नहीं होता इसलिए अपन का क्या करते हैं, दोनों तरफ क्या करते हैं, बैलेंस करते हैं ना, परमाणु की संख्या बराबर कर दी जाती है। इस क्रिया को समीकरण का संतुलन करना कहते हैं। चलिए अब देखो जैसे कैसे संतुलित करते हैं, आपके सामने एग्जाम्पल दे रखा है। क्या दे रखा है एग्जाम्पल बेटा? मैग्नीशियम को वायु में जलने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। ये मैग्नीशियम है और मैग्नीशियम को वायु जब भी ऑक्सीजन के साथ क्रिया करा लो, मतलब वायु के साथ क्रिया करा लो, तो वायु M G O, M G O, इस समीकरण को क्या कहेंगे? ढांचा समीकरण, ढांचा। अब इसको संतुलित करना है तो इधर जो क्या है, इधर एक मैग्नीशियम है और दो ऑक्सीजन है, और एक मैग्नीशियम और एक ऑक्सीजन है, संतुलित नहीं है इधर, इधर तो दो ही हो रहे परमाणु, इधर तीन हो रहे, तो दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या क्या करनी पड़ेगी अपने को, संतुलित करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी? संतुलित करनी पड़ेगी। तो चलिए संतुलित करते हैं। क्या लिख दूं यहाँ, two M G plus O two, ये हो जाएगा टू एम जी ओ, मतलब मैग्नीशियम भी दो है और ऑक्सीजन भी दो है, यहाँ दो ऑक्सीजन है दो मैग्नीशियम, मतलब दोनों तरफ चार चार परमाणु हो गए। ये समीकरण कौन सी है? इसको संतुलित समीकरण कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा? संतुलित समीकरण। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए, तो मैग्नीशियम को वायु में जलने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। समीकरण लिखने के लिए मैग्नीशियम तत्व को परमाणुवीय रूप में लिखा तथा ऑक्सीजन को आणविक रूप में लिखा, जो अपनों ने नियम के हिसाब से चल रहे बेटा कि इन तत्वों के अलावा अन्य तत्वों को किसमें लिखना पड़ेगा आपको, परमाणु रूप में लिखना पड़ेगा। हो बात है। M G plus O two M G O ढांचा समीकरण है, two M G plus O two two M G O संतुलित समीकरण है। अब रासायनिक समीकरण को संतुलित करना, कैसे संतुलित करेंगे रासायनिक समीकरण को, कैसे सम, सम, संतुलित करेंगे हम रासायनिक समीकरण को, नियम के अनुसार करेंगे।
चलो, समीकरण में तीर के चिन्ह के दोनों ओर तत्वों के परमाणुओं की संख्या को बराबर करने की क्रिया क्या कहलाती है? समीकरण को संतुलित करना। सिंपल बात है। क्या है जो जैसे ये समीकरण है, इसके दोनों ओर परमाणुओं की संख्या को बराबर करना क्या कहलाता है? रासायनिक समीकरण को संतुलित करना। समीकरण में तीर के चिन्ह के दोनों ओर तत्वों के परमाणुओं की संख्या को बराबर करने की क्रिया को समीकरण का संतुलित करना कहते हैं। इसके लिए संतुलित करने के लिए दो विधियां दी गई हैं, एक तो अनुमान विधि और एक ये आंशिक समीकरण विधि। एक तो अनुमान विधि और एक आंशिक समीकरण विधि। चलिए देखते हैं पहले अनुमान विधि को। भाई साहब आपके सामने हाजिर हैं अनुमान विधि। अनुमान लगा के अभी जैसे अभी दो तीन कर रहे हैं ना, वो रिएक्शन को संतुलित अभी जो करी अपनों ने वो अनुमान विधि के आधार पर ही करी कि सिंपल दिख रहा है आप लोगों को, ये ढांचा दिख रहा है, इसमें ये संतुलित कर दो, ये अनुमान विधि। तो अनुमान विधि के कौन कौन से पॉइंट हैं, इन पॉइंट्स का ध्यान रखना पड़ेगा बेटा आपको। इस विधि द्वारा केवल सरल समीकरणों को संतुलित किया जाता है, जिसको देखते ही पता चल जाए कि यहाँ दो जोड़ दें, इधर ये कर लें, वो कर लें, हो जाएगी समीकरण संतुलित। तो सर्वप्रथम रासायनिक समीकरण का ढांचा लिखते हैं, जैसे कि ये लिख रखा है बेटा कि Z N plus H C L, क्या हो रहा है Z N C L two plus ये हाइड्रोजन, ये ढांचा लिख दिया कि जिंक और तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की क्रिया से क्या बनता है, जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन बनता है। तो ये ढांचा लिख दिया। अब इस ढांचे में क्या करें, अपन समीकरण को संतुलित कर दें। तो कैसे संतुलित करेंगे इस समीकरण को, ऐसे संतुलित करेंगे Z N प्लस इधर अपन जो है एच टू लिखेंगे क्योंकि इसको आणविक रूप में लिखना पड़ेगा, ये गारंटी है। तो Z N C L two plus क्या लिखा मैंने एच टू, और इधर जैसे ही बढ़ा हाइड्रोजन बढ़ा तो यहाँ हाइड्रोजन को, यहाँ क्लोरीन भी बैलेंस नहीं है, दो चीज़ें बैलेंस नहीं है, एक तो यहाँ पर सॉरी इधर क्लोरीन बैलेंस नहीं है, ये सी एल है, एक सी एल है इधर, इधर दो सी एल है, इधर एक जिंक है, इधर एक जिंक है, तो हाइड्रोजन बैलेंस है। अब अपन बैलेंस करने क्या जा रहे हैं, अपन क्लोरीन को बैलेंस करने जा रहे हैं, तो यहाँ पे टू एच सी एल लिखा। अब जैसे अपन ने टू एच सी एल लिखा तो हाइड्रोजन की संख्या यहाँ बढ़ानी पड़ेगी। तो कुल मिला के ये जो है ये समीकरण क्या है, संतुलित रासायनिक समीकरण है। तो रासायनिक समीकरण का ढांचा देखते हैं। गैसीय पदार्थों को परमाणु अवस्था में लिखते हैं, जैसे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इनको परमाणु अवस्था में लिखेंगे, फिर आणविक अवस्था में लिखेंगे जब संतुलित करेंगे तो। अभिकारकों एवं उत्पादों को उचित संख्या से गुणा करेंगे, जैसे उचित संख्या यहाँ पे दो से गुणा किया। अभिकारकों एवं उत्पादों को उचित संख्या से गुणा करके दोनों और परमाणुओं की संख्या बराबर कर लेते हैं। अंत में परमाणु अवस्था में गैसों को आणविक रूप में, ये परमाणु अवस्था में गैस थी, इसको क्या है आणविक रूप में प्रस्तुत करने, आणविक रूप में प्रस्तुत करने हेतु दोनों ओर दो से गुणा कर देते हैं। इस प्रकार संतुलित समीकरण प्राप्त हो जाता है। एग्जाम्पल, जिंक तथा तनु एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की क्रिया से जिंक क्लोराइड तथा हाइड्रोजन बनता है।
तो ये बता ही दिया कि Z N plus H C L, Z N C L two plus hydrogen, balance किया Z N plus two H C L, Z N C L two plus H two. Okay, अब बात करते हैं आंशिक समीकरण विधि की। अनुमान विधि हो गई बेटा जी, अब कौन सी विधि देख रहे हैं? आंशिक समीकरण विधि। ध्यान से देखिएगा, अपना ही राज चल रहा है ना। हम्म, आंशिक समीकरण विधि में क्या करते हैं अपन, देखिए इस विधि द्वारा जटिल रासायनिक समीकरणों को संतुलित किया जाता है। जो साधारण थी वो तो अनुमान विधि से कर दी, अब आंशिक समीकरण विधि से क्या है, आंशिक समीकरण विधि से क्या है, जटिल जो बड़ी रासायनिक समीकरणों में पता नहीं चल रहा है परमाणु की संख्या को बैलेंस कैसे करें, उसके लिए दो तीन स्टेप का भी उपयोग किया जाता है। तो इस विधि द्वारा जटिल रासायनिक समीकरणों को संतुलित किया जाता है। संतुलन प्रक्रिया निम्न प्रकार की जाती है। पहला पॉइंट क्या बोल रहा है ये, सर्वप्रथम जटिल रासायनिक समीकरणों को दो या दो से अधिक पदों में विभक्त कर लेते हैं। कर लेंगे भैया, सरल अभिक्रियाओं में, बड़ी अभिक्रिया है तो उसको पहले छोटी छोटी अभिक्रियाओं में करके देखते हैं कि इससे ये बन रहा है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है। ये अभी आपको एग्जाम्पल से समझ में आने वाला है, जिन्हें आंशिक समीकरण कहते हैं। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है बेटा, प्रत्येक आंशिक समीकरण को सरलतापूर्वक संतुलित कर लेते हैं। ठीक है, आंशिक समीकरण को सरलतापूर्वक संतुलित कर देते हैं, है ना। पहले तो विभाजित किया जाएगा उस समीकरण को, फिर जो समीकरण मिल रहे हैं उनको सरलतापूर्वक संतुलित कर लेते हैं। अंत में आंशिक समीकरण को उचित संख्या से गुणा करके जोड़ देते हैं, उचित संख्या से गुणा करके जोड़ देते हैं, जिससे माध्यमिक उत्पाद कट जाए। इस प्रकार संतुलित रासायनिक समीकरण प्राप्त होते हैं। चलो अब आपको अणी एग्जाम्पल से ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, आपको अणी एग्जाम्पल से सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। जैसे कि ये जो समीकरण है बेटा, ये आंशिक समीकरण है, अनुमान विधि से नहीं हुई। अब इस समीकरण को करने के लिए अपनों ने ये सारी चीज़ें करी है ना, ये सारी चीज़ें अपने को करनी पड़ी। तो बैकग्राउंड चेंज किया जाए। चलिए, हम्म, हो क्या रहा है बेटा, क्या बोल रखा है, क्लोरीन ठंडे एवं तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करके सोडियम क्लोराइड, सोडियम हाइपोक्लोराइड तथा जल बनाता है, तथा जल बनाता है। मेरी बात सुनना, क्या बोल रहा है, क्लोरीन। तो यहाँ पर क्लोरीन ठंडे एवं तनु सोडियम, तनु मतलब तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो तनु का तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड का मतलब है कि इसके साथ में एच टू ओ भी मिला हुआ है। क्या मिला हुआ है बेटा, तनु मतलब किसी चीज़ को तनु करना मतलब उसके अंदर वाटर मिला दिया, पानी मिला दिया। अब देखना, ये क्या हो रहा है कि सब ये जो क्लोरीन जो क्रिया करेगा, ये क्लोरीन, क्लोरीन किससे क्रिया करेगा, जो तनु NaOH है तो उस पानी के साथ क्रिया कर रहा है, तो ये H2O के साथ क्रिया करके बेटा जी ये बनाएगा HCl plus HOCl, hydrogen hypochlorite, ठीक है। अब ये जो HCl बना इस रिएक्शन में, आपके पास क्या था, आपके पास तीन चीज़ें थी, क्लोरीन थी, NaOH है और NaOH के साथ में क्या मिला हुआ है, H2O। ये तीन चीज़ें हैं बस। ये क्या है, अभिकारक हो गए एक तरह से, ये अभिकारक हो गए। अब बेटा जी आपको ये जो HCl है, HCl प्लस उस NaOH के साथ रिएक्शन हुई NaOH, तो ये बन गया NaCl। ध्यान से देखना, NaCl, ये Na और ये Cl, ये H और ये OH, ये लिख दिया मैंने H2O। फिर क्या लिखा, ये जो HOCl है इसकी भी बारी है कि तू भी आ जा नंबर पे NaOH से क्रिया करने के लिए, तो HOCl भी आया, मतलब हाइड्रोजन हाइपोक्लोराइड भी आया। किससे क्रिया करी बेटा, NaOH से। और ये क्या बन गया बेटा, एक तो बन जाएगा NaCl, एक तो NaCl प्लस एक क्या, ये Na और ये Cl, NaCl, sorry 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 NaCl नहीं, NaOCl, NaOCl, यहाँ पर NaOCl बन रहा है, ठीक है, NaOCl, यहाँ पर अरे हाँ, ये H प्लस निकलेगा यहाँ से, है ना, तो ये H प्लस और ये OH माइनस H2O, तो ये हो जाएगा NaOCl प्लस H2O। ये अपने को तीन समीकरण में बांटना पड़ा, अपने को इस चीज को तीन समीकरण में बांटना पड़ा। देखो तीनों समीकरणों को जोड़ेंगे अब तो अपने को ये समीकरण प्राप्त होगी। मेरी बात सुनना, जोड़ने पर लिखो तो, जोड़ने पर, जोड़ने पर जोड़े, जोड़ लेते हैं बेटा। इसमें जो सेम है वो रिएक्टेंट प्रोडक्ट कट जाएंगे, तो सेम कौन सा दिख रहा है बेटा मेरे को, सेम कौन सा दिख रहा है, same to same, same to same कौन सा दिख रहा है, इधर ये HOCl दिख रहा है, ये HOCl कट जाएगा, ये HCl दिख रहा है, ये HCl कट जाएगा, बाकी तो ठीक है। ये H2O दिख रहा है, ये H2O कैंसिल हो जाएगा। समझ में आ गया, ये सेम सेम वाले कट जाएंगे। अब लिखता हूं मैं, कौन सा पेन यूज़ करूँ, चलो रेड कर लेता हूँ। अब क्या बचा बेटा यहाँ पर, ये सी एल टू, ये सी एल टू यहाँ पर लिख दिया, प्लस एन ए ओ एच और एन ए ओ एच कितने हो गए, दो एन ए ओ एच, तो टू एन ए ओ एच लिख दिया मैंने, टू एन ए ओ एच, एरो लगा दिया। फिर क्या रहा, ये एन ए सी एल, ये एन ए सी एल नकल मार दिया, प्लस क्या हो रहा है, ये N A O C L, sodium hypochlorite, N A O C L लिख दिया, प्लस क्या लिख दिया, ये एच टू लिख दिया। ये समीकरण है। होचिए, होचिए इसके बारे में, क्या करिए, इस समीकरण के बारे में होचिए, सोचिए। क्लोरीन ठंडे एवं तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करके सोडियम क्लोराइड, सोडियम हाइपोक्लोराइड तथा जल बनाता है। तो क्लोरीन की रिएक्शन हुई बेटा एच टू के साथ, H C L plus H O C L, ठीक है, ये H O H H two O N A C L निकल गया, H O C L hydrogen hypochlorite plus N A O H N A O C L plus H two O. इन समीकरणों में क्या किया बेटा, जो सेम रिएक्टेंट प्रोडक्ट है वो आपस में क्या हो जाते हैं, कट जाते हैं, तो एच ओ सी एल से ये एच ओ सी एल कैंसिल हो गया, मेरी बात समझे, इस एच सी एल से ये एच सी एल कैंसिल हो गया, मेरी बात समझे, इस एच टू ओ से ये एच टू कैंसिल हो गया, मेरी बात समझे, ये सी एल टू लिखा, एक एन ओ एच एन एच दो टू एन ओ एच, ये एन ए सी एल और ये, ये, ये एन ए सी एल और ये फिर N A O C L plus H two O. रासायनिक समीकरण में से निम्न तथ्यों का ज्ञान होता है। अब क्या ज्ञान हो रहा है, रासायनिक समीकरण के अभिकारकों एवं उत्पादों का ज्ञान होता है। हो गया साहब, रासायनिक अभिक्रिया के अभिकारकों और उत्पादों का ज्ञान होता है। अभिकारकों एवं उत्पादों के अणुओं की संख्या का ज्ञान होता है कि कितने अणु के भाग ले रहे हैं। इससे यह मालूम होता है कि अभिकारक में कि कितने, कितने भार से कितने भार उत्पाद बन रहा है। इससे यह मालूम होता है कि अभिकारक के कितने भार से कितने भार उत्पाद बन रहा है। इससे द्रव्य के अविनाशिता के नियम का सत्यापन होता है। द्रव्य की अविनाशिता के नियम का क्या होता है, सत्यापन होता है। कितना बड़ा है, चलिए दो चीज़ें, दो पेज हो रहे हैं, ये पढ़ लेते हैं। अब ये रासायनिक समीकरण जो अपनों ने पढ़ा है उसकी कमियां क्या हैं। कमियां तो हर जगह निकाल लेते हैं, आप कितना ही अच्छा काम करो। चलिए, अभिक्रिया की गति का ज्ञान नहीं होता रासायनिक समीकरण से, वो तो अभिक्रिया की दर से मालूम पड़ेगा। रासायनिक अभिक्रिया से उसकी गति के बारे में कि कितने टाइम में ये रिएक्शन होगी भाई साहब, ये अपने को ज्ञान नहीं होता। अभिकारकों और उत्पादों की भौतिक अवस्था का ज्ञान नहीं होता है। जैसे कोई भी रिएक्शन लिख रहे हैं तो उसमें अपने को इनकी भौतिक अवस्था का ज्ञान नहीं होता है। रासायनिक समीकरण से इनकी भौतिक अवस्था ठोस है, द्रव, गैस है, ये ज्ञान नहीं होता है। अभिक्रिया किन परिस्थितियों में हो रही है, उनके ताप क्या है, उनका दाब क्या है, सांद्रता क्या है, किस सांद्रता पर अभिक्रिया होगी, कितने ताप पर होगी, कितने टेम्परेचर पर होगी, ये ज्ञान नहीं हो रहा अभी। इसके लिए फिर और आगे पढ़ना पड़ेगा कुछ। अभिक्रिया पूर्ण होने से कितना समय लगेगा, इसका ज्ञान नहीं होता। ठीक है भैया, इस अभिक्रिया को पूर्ण होने एक दिन लगेगा, दो दिन लगेंगे, दस दिन लगेंगे, दस साल लगेंगे, पचास साल लगेंगे, कितने साल लगेंगे, ये पता नहीं चलता है।
अभिक्रिया ऊष्मा अवशोषित या उत्सर्जित होती है, मतलब अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है या ऊष्माशोषी है, उसमें उष-, ऊष्मा निकल रही है, उष्मा या ऊष्मा ले रही है अभिक्रिया में, वो ज्ञान नहीं होता। अभिक्रिया उत्क्रमणीय है या नहीं, मतलब उत्क्रमणीय मतलब जो अपना जो अभिकारक से उत्पाद, अभिकारक से उत्पाद और वापस उत्पाद से अभिकारक बन जाना, वो क्या उत्क्रमणीय है। तो अभिक्रिया उत्क्रमणीय है या नहीं, इसका ज्ञान नहीं होता। अभिक्रिया की क्रियाविधि का भी ज्ञान नहीं होता। तो ये क्या है भाई साहब, हमने कमियां निकाल दी है ना, सब ऐसी तैसी कर दी कि इतने सारा मेहनत करी और ये कमियां निकाल दी। खैर कमियां निकालेंगे, कमियों को सुधार करेंगे। चलिए, रासायनिक समीकरण में अभिकारकों तथा उत्पादों की भौतिक अवस्था आगे लिखा हुआ है, देखो क्या दिखा लिखा हुआ है, रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण में अभिकारकों तथा उत्पादों की भौतिक अवस्था कौन सी, ठोस, द्रव, गैस तथा जलीय एक्वस को कोष्टक में प्रदर्शित किया जाता है। चलो आगे बात करिए, वापस उसमें सुधार करके कि ये चीज़ है तो अभी थोड़ा और सुधार कर लेते हैं बेटा, तो सुधार तो हमेशा करो। प्रदर्शित जैसे सी ए सी ओ थ्री है ना बेटा, सी ए सी ओ थ्री ध्यान से देखना, ये C A C O three, C A C O three यहाँ पर सॉलिड लिखा हुआ मतलब ये ठोस अवस्था में, प्लस ये लिखा हुआ एच टू एस ओ फोर, इसके सफिक्स में मैंने स्मॉल एल, एल का मतलब होता है लिक्विड अवस्था में, मतलब द्रव अवस्था में। फिर इससे क्या बन रहा है, ये बन रहा है C A S O four, C A S O four, C A S O four, C A S O four किस अवस्था में, ये सॉलिड अवस्था में, मतलब ठोस अवस्था में मिलेगा आपको। प्लस क्या हो रहा है, ये H two O, H two O किस अवस्था में मिला आपको, लिक्विड में, plus C O two, C O two किस अवस्था में मिला आपको, गैस अवस्था में। इनसे क्रिया होके ये सारी चीज़ें बन रही है। तो ये जो है सी ए एस ओ फोर, ठीक है, ये एच टू और यहाँ से एक ऑक्सीजन उठाया, ये एच टू ओ और यहाँ पे सी ओ थ्री की जगह क्या बचा, ये सी ओ टू। तो ये चीज़ें हो रही हैं, समझ में आया। तो रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक समीकरण में अभिकारकों तथा उत्पादों की भौतिक अवस्था ठोस, द्रव, गैस तथा जलीय, जलीय के लिए क्या लिखते हैं, सफिक्स में एक्वस को कोष्टक में प्रदर्शित किया जाता है। C A C O three solid, H two S O four liquid, C S O four solid, H two O liquid, C O two gas. उत्क्रमणीय हो तो दोनों के बीच में ये चिन्ह लगा देते हैं, जैसे ये N two plus three H two क्या बन रहा है बेटा, टू एन एच थ्री बन रहा है। और ये जो रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन है कौन सी, उत्क्रमणीय है। ओके, ताप दाब उत्प्रेरक की उपस्थिति को तीर के ऊपर कि कितने टेम्परेचर पर हो रही है, कितने प्रेशर पर हो रही है, किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में हो रही है, इसको कहाँ लिखेंगे बेटा अपन, एरो के ऊपर लिख देते हैं, तीर के ऊपर ऊपर या नीचे लिखते हैं। ताप दाब उत्प्रेरक की उपस्थिति ये किसकी सांद्रता में हो रही है, किसकी उपस्थिति में हो रही है। तो यहाँ पर जो रिएक्शन है बेटा, ये जो रिएक्शन है N two plus three H two, N two plus three H two, ये क्या है, गैस है, और ये भी क्या है, गैस है। ये 450 डिग्री सेल्सियस पर रिएक्शन हो रही है और क्या बन रहा है, एन एच थ्री बन रहा है। यहाँ पर ये वैसे ये होगा, है ना, उत्क्रमणीय अभिक्रिया है ये। अगर टेम्परेचर प्रेशर में अगर चेंज कर दिया जाए तो अमोनिया से वापस ये बन जाएगा। तो ताप दाब उत्प्रेरक की उपस्थिति में तीर के ऊपर या नीचे लिखते हैं। N two plus three H two क्या बन रहा है, टू एन एच थ्री बन रहा है।